Hello student, welcome to outstandingeduction. तो आज के इस वीडियो क्लास में हम आपको वास्तविक संख्या का vvi objective question का सॉल्यूशन करके दिखाएंगे, जिससे कि आपके एग्जाम में अगर वास्तविक संख्या में से कोई भी क्वेश्चन आए objective में तो ऐसा नहीं हो कि आपसे सॉल्व नहीं हो पाए। क्योंकि आप स्टूडेंट अगर एनसीईआरटी के वास्तविक संख्या एक्सरसाइज जितने भी है अगर आपने सॉल्यूशन किया होगा, लेकिन फिर भी अगर आप objective question को सॉल्व करने आते होंगे तो आपसे क्वेश्चन नहीं सॉल्व होता होगा, ठीक है। तो हमारे पास कुल 108 vvi प्रश्न है, vvi प्रश्न है आपके वास्तविक संख्या से, जिसे कि हम आपको सॉल्व करके एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से सॉल्व करके बताएंगे, जिससे कि आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन ना छूटे, ठीक है। यहाँ पे हम जितने भी क्वेश्चन बताएंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस तरह के क्वेश्चन ही एग्जाम में पूछे जाते हैं, बट आपका क्वेश्चन पूछने का तरीका बिल्कुल इसी तरीके से रहेगा। और कोई कोई ऐसा क्वेश्चन आपका सेम सेम बाय मिल जाएगा, क्योंकि वो इसमें वो भी क्वेश्चन है जो आपके क्वेश्चन, क्वेश्चन बैंक में बार बार पूछे गए, ठीक है। इसलिए आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर बने रहिएगा, वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, नहीं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। और यहाँ पे हम आपको जितने भी क्वेश्चन बताएं, मेरी गारंटी है कि आपको इसी में से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे बाहर आपके क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे अगर वास्तविक संख्या में से पूछेंगे तो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन है सअभाज्य संख्याओं का मौसव क्या होता है। तो देखिए, एक उभयनिष्ठ युग्म का मौसव एक के अतिरिक्त कोई भी नहीं होता है। सउभाज्य संख्या का मौसव मतलब एक के उभयनिष्ठ कोई भी नहीं होता है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक। एक के अलावा कोई भी ऐसा संख्या नहीं है जो कि मौसा हो, मौसव हो सअभाज्य संख्या का। तो एक का राइट आंसर आपका बी यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यदि दो संख्याओं का गुणनफल 2116 है एवं उनका मौसव 19 है तो इसका लौसव क्या होगा, ठीक है। तो जब भी आपको इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो आप एक फॉर्मूला जरूर याद रखिएगा। तो आपसे इस टाइप के क्वेश्चन में किसी में आपको क्या करेगा, मौसव है यहाँ पे दिया हुआ, तो किसी में आपको लौसव दे देगा, किसी में आपको गुणनफल दे दे, किसी में आपको मौसव और लौसव दे देगा और कहेगा गुणनफल निकालने के लिए। तो जो भी मैं आपको एक फॉर्मूला बताऊंगी, अगर आप उसे याद रखते हैं तो आपसे क्वेश्चन नहीं छूटेंगे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि हमारा क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व होगा। तो चलिए हम चलते हैं अपने नोटबुक पे। तो यहाँ पे आ गए अपने क्वेश्चन पे, ठीक है। तो क्वेश्चन है आपका, यदि दो संख्याओं का गुणनफल 2166 है एवं उनका मौसव 19 है तो उनका लौसव क्या होगा, ठीक है। तो जो सबसे पहले हमें क्वेश्चन तो सबसे पहले हमें जो क्वेश्चन में दिया है उसे हमें लिख लेना है, उसके बाद हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हमें क्वेश्चन में दिया है दो संख्या का गुणनफल इक्वल टू 2186, ठीक है। हम लिखेंगे दो संख्याओं का, दो संख्याओं का गुणनफल इक्वल टू, गुणनफल इक्वल टू इक्कीस सौ छियासी, ठीक है। और यहाँ पे आपको मौसो दिया है, मौसो दिया है आपको उन्नीस, ठीक है। अब आपको लॉसो निकालना है, तो लॉसो आपको क्या है, निकालना है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें लॉसो निकालना है। अब हमें ज़रूरत पड़ेगी फॉर्मूला की, तो वो फॉर्मूला कौन सी है, अगर आपको याद हो, अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो आप ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे है दो संख्याओं का, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल इक्वल टू मौसो गुने मौसो गुने लौसो, ये है आपका, ठीक है। तो हमें क्या दे रखा है, हमें दे रखा है दो संख्याओं का गुणनफल। गुणनफल कितना दे रखा है, इक्कीस सौ छियासठ, इसके नीचे में लिखेंगे और बराबर मौसो कितना दे रखा है, उन्नीस, और हमें निकालना क्या है, लौसो, लिखेंगे लौसो को इस तरह से। अब हम इसे थोड़ा सीधा कर लेते हैं, ठीक है। उन्नीस गुने लौसो गुने लौसो, उन्नीस गुने लौसो इक्वल टू इक्कीस सौ छियासठ, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, लौसो इक्वल टू अगर हमें निकालना हो तो लौसो बराबर हो जाएगा इक्कीस सौ छियासठ बट्टे में क्या है आपका उन्नीस आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि गुणा में है तो इस साइड आके क्या हो जाएगा, बट्टे में आ जाएगा। अब हम इसे क्या करेंगे, इसे हम काटेंगे, देखते हैं। चलिए हम भाग करके देख लेते हैं। उन्नीस को हम इक्कीस सौ छियासठ से भाग दे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, उन्नीस कन उन्नीस, ग्यारह में से नौ गया तो दो और यहाँ बच गया एक, एक में से गया तो कट गया। यहाँ के पास ग्यारह में से नौ गया दो और एक एक ग्यारह में से नौ गया तो दो और एक में से गया तो कट गया, और क्या यहाँ पे लेंगे आप, फिर हमारा आ गया छः, ठीक है। तो उन्नीस से कन उन्नीस यहाँ भी लगेगा, तो नौ सोलह में से नौ गया तो कितना आ जाएगा, सात, और ये एक में से जाए कट जाएगा। फिर क्या आ गया, छिहत्तर, उन्नीस चौका छिहत्तर, ठीक है। क्या आ गया, ये हमारा कट गया कितने से, एक सौ, एक सौ कितना, एक सौ चौदह, ठीक है। तो हमें लौ सौ इक्वल टू कितना निकल के आ गया है, एक सौ चौदह, ठीक है, ये हमें निकल के आ गया है। अब चलिए हम चलते हैं ऑप्शन में, उसे ढूंढ लेते हैं कि हमारा एक सौ चौदह निकला है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारा टू का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी एक सौ चौदह, जो कि बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे है यदि a इक्वल टू टू का पावर थ्री गुने थ्री गुने फाइव और b इक्वल टू टू का पावर फोर गुने फाइव गुने सेवन, तब लॉसो इक्वल टू क्या होगा, लॉसो ए बी इक्वल टू क्या होगा। देखिए अगर आप अभाज्य गुणन गुणनखंड करके अगर आपको लॉसो या मौसो आता है तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इजी है, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं कि इसे हम किस तरीके से सॉल्व करके यहाँ पे निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ गए अपने क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में है यदि a इक्वल टू टू का पावर थ्री गुने थ्री गुने फाइव और b इक्वल टू टू का पावर फोर गुने फाइव गुने सेवन, तब लॉसो क्या होगा, ठीक है। तो चलिए इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो आपको दिया है उसे लिख लीजिए। जैसे कि टू का पावर यहाँ पे क्या दिया है थ्री, तो हम टू को क्या करेंगे तीन बार लिखेंगे, टू गुने टू गुने टू, और फिर आपका दे रखा है थ्री, तो लिखेंगे थ्री गुने फाइव, ठीक है। अब आपका देखिए b इक्वल टू क्या दे रखा है टू का पावर फोर, तो हम लिखेंगे टू गुने टू गुने टू गुने टू, कितना बार फोर बार, और आपका है फाइव गुने सेवन, ठीक है। तो हम लॉसो किस तरीके से निकालते थे अभाज्य गुणनखंड में, देखिए जो हमारा इसमें इसमें मिल जाता था उसे लिख लेते थे। जैसे कि ये दो और दो मिला है तो इसका हम सिर्फ दो ही लिखते थे, जितना मिले उसे लिख लेते थे और जो बच गए उसे लिख लेते हैं और फिर गुना करके हमारा लॉसो निकाल लेते थे। जैसे कि यहाँ पे देखिए दो दो यहाँ पे मिल रहा है तो ये दो हो जाएगा, फिर यहाँ पर ये भी दो मिल रहा है तो ये भी दो हो जाएगा, फिर यहाँ पर ये दो मिल रहा है तो ये भी हो जाएगा, फिर क्या मिल रहा है पाँच पाँच मिल रहा है तो ये भी हो जाएगा। और यहाँ पे क्या देखिए अब कौन नहीं मिला तो तीन नहीं मिला तो लिखेंगे तीन, फिर उसमें क्या नहीं मिला सात नहीं मिला, सात लिख देंगे, ठीक है। अब चलिए इसे हम गुना कर लेते हैं। तो गुना करेंगे दो दूनी चार, चार दूनी क्या हो जाएगा आठ। देखिए यहाँ पे एक दो और नहीं मिला था, इसे भी यहाँ पे लिख लीजिए। तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह पंचे अस्सी और अस्सी तिया, देखिए अस्सी को तीन से गुना करने पर जीरो, आठ तिया चौबीस, दो सौ चालीस, ठीक है। और यहाँ पे हम फिर इसको सात से गुना कर लेते हैं, ठीक है। तो क्या आ जाएगा जीरो, सात चौका अट्ठाईस का आठ हासिल दो, सात दूनी चौदह, चौदह दो सोलह, क्या आ गया आपका सोलह सौ अस्सी आपका यहाँ पे आंसर आ गया है, ठीक है। तो चलिए इसे हम ऑप्शन में ढूंढ लेते हैं। तो क्वेश्चन थ्री का आपका राइट आंसर डी हो जाएगा 1680, जो कि अभी आपने फाइंड किया है, ठीक है। अब चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे है यदि m एक धनात्मक पूर्णांक है तो धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप होगा। अब विषम पूर्णांक का रूप का मतलब क्या हुआ, मतलब क्या है, जरा इसे ध्यान से समझिए। विषम पूर्णांक मतलब कि अगर आप विषम संख्या के बारे में जानते होंगे तो देखिए विषम संख्या हम किसे कहते हैं, जो हमारे दो से पूर्णतः विभाजित नहीं हो, ठीक है, दो से पूर्णतः विभाजित नहीं हो, जिसमें दो से पूरा पूरी भाग ना लगे, जिसमें कि एक शेष बच जाए, वो हमारा विषम वो संख्या हमारा क्या होता है, विषम संख्या। जैसे कि यहाँ पे तीन हमारा क्या हो गया, विषम संख्या हो गया। तो ये कह रहा है कि विषम संख्या का रूप इनमें से कौन सा है, ठीक है। तो विषम संख्या का रूप हमारा क्या होगा, देखिए फोर एम प्लस वन ये होगा। फोर एम प्लस वन क्यों होगा, यहाँ पे ध्यान से आप लोग देखिए, ठीक है। फोर एम प्लस क्यों होगा, फोर एम प्लस वन, ये क्यों होगा? देखिए m के जगह पर हम कोई भी पूर्णांक रख सकते हैं, कोई भी इंटीजर रख सकते हैं, जैसे कि वन टू थ्री फोर कुछ भी लिख लीजिए तो आपको क्या आ जाएगा, आपका विषम संख्या ही आएगा। जैसे कि m के जगह पर हम मान लीजिए कि हम यहाँ पे थ्री लिख देते हैं, थ्री या मान लीजिए हम टू लिख देते हैं और यहाँ पे प्लस वन लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, आठ प्लस एक क्या आ जाएगा आपका नौ। चाहे कुछ भी आप रखिए इस पे फोर एम प्लस वन, जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए हम एम की जगह पर पाँच रख देते हैं और प्लस चार पंचे बीस और प्लस एक क्या हो जाएगा, इक्कीस आ जाएगा। जितना भी, जितना बार भी हम कुछ यहाँ पे रख रहे हैं हमें विषम संख्या ही आ रहा है, इसीलिए विषम संख्या का क्या हो जाएगा रूप फोर एम प्लस वन, आप ध्यान में रखिएगा। इसी तरह से अगर आपको सम संख्या पूछ दिया जाए तो सम संख्या का हमारा सीधा हो जाएगा फोर एम, क्योंकि उसमें एक नहीं आएगा। जैसे कि एम की जगह पर हम अगर टू रख देते हैं तो हमारा क्या आ जाएगा आठ, सम ही संख्या निकलता है। कुछ भी रखेंगे यहाँ पे हमें सम ही संख्या निकलेगा। तो ध्यान में रखिएगा कि सम संख्या का हमारा फोर एम होता है और विषम संख्या का हमारा four M plus one one होता है। आप कोई विषम संख्या या सम संख्या दोनों में से एक क्वेश्चन जरूर आएगा एग्जाम में, तो आप लोग ध्यान में जरूर रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, इसका फोर का राइट आंसर आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए हम चलते हैं अपने फाइव क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सी अभाज्य संख्या है? तो अब अभाज्य संख्या हम किसे कहते हैं? अभाज्य संख्या हम उसे कहते हैं जो हमारा एक में आए और वो स्वयं अपने आप में, जिसके सिर्फ दो अपवर्तक हो, पहला तो एक और दूसरा वो स्वयं अपने आप, कोई भी तीसरा नहीं होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या, सत्ताईस होगा क्या? नहीं, क्योंकि सत्ताईस हमारा एक में भी आता है, तीन में भी आता है, नौ में भी आता है, तो ये हमारा नहीं होगा क्योंकि इसके तीन से ज़्यादा अपवर्तक है, ये बिल्कुल भी नहीं होगा। पैंतीस होगा क्योंकि देखिए ये एक में भी आता है, पाँच में भी आता है, सात में भी आता है, पैंतीस में है, नहीं इसका भी नहीं होगा। अब तेरह होगा, ये तेरह देखिए एक में आता है और सिर्फ ये तेरह में आता है, ठीक है। तो पहला तो ये एक हो गया, दूसरा ये तेरह हो गया, तो इसका हमारा आभास संख्या यही होगा क्योंकि ये सिर्फ एक और स्वयं अपने आप में ही आता है, ठीक है। तो ये हमारा विषम आभास संख्या होगा, ठीक है। तो फाइव का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा परिमेय संख्या, निम्नलिखित में से कौन सा अपरिमेय संख्या है? तो आई होप कि अगर आप चैप्टर बनाए होंगे तो आपको पता होगा कि हम किस तरीके से अपरिमेय संख्या को देखते हैं, ठीक है। जैसे कि देखिए रूट सत्रह, रूट सत्रह का कोई भी ऐसा स्क्वायर रूट नहीं होता है। रूट सत्रह का स्क्वायर होता है क्या? नहीं। सत्रह का अभाज्य गुणनखंड होगा? नहीं, क्योंकि ये सत्रह कन से ही लगेगा, उसके बाद नहीं लगेगा, ठीक है। जैसे कि रूट एक सौ, एक सौ का हमारा दस का स्क्वायर क्या होता है? एक सौ, तो ये स्क्वायर से हमारा क्या होता है, रूट हमारा कट जाता है, ठीक है। तो ये हमारा रूट कट जाएगा स्क्वायर से, क्योंकि दस का स्क्वायर क्या होता है, एक सौ होता है, तो ये रूट कट जाएगा, तो ये हमारा परिमेय संख्या हो जाएगा। और ये फोर, ये भी टू का स्क्वायर होता है, तो स्क्वायर से रूट कट जाएगा, तो ये भी नहीं होगा। अब रूट सोलह प्लस पच्चीस, तो चार का स्क्वायर हो क्या हो गया, सोलह और पाँच का स्क्वायर हो गया पच्चीस, तो चार प्लस पाँच नौ हो जाएगा, जो कि हमारा नहीं होगा। ये ये एक परिमेय संख्या है, तो ये हमारा रूट सत्रह एक क्या हो जाएगा, अपरिमेय संख्या, क्योंकि ना इसका अभाज्य गुणन करने से हमें स्क्वायर निकलेगा, ना इसका कोई स्क्वायर होता है, ठीक है। तो हमारा सिक्स का राइट आंसर आपको ए हो जाएगा। अगर आपने चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़ा है तो आपको बहुत ही आसानी होगी बनाने में, ठीक है। अगर आपको फिर भी अपरिमेय अपरिमेय नहीं आता है, पहचानने नहीं आता है, तो आप हमें कॉमेंट में जरूर बताइएगा, हम आपको इसको अलग से आपको वीडियो बना के अच्छे तरीके से समझाएंगे, ठीक है। अब चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहाँ पे है सेवन क्वेश्चन, एक सौ चौवालीस के अभाज्य गुणनखंड में दो का घातांक क्या है। यहाँ पे क्या कह रहा है हमें, एक सौ चौवालीस के अभाज्य गुणन। तो I hope कि आपको अभाज्य गुणनखंड करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो चलिए हम सबसे पहले एक सौ चौवालीस का अभाज्य गुणन करते हैं, फिर उसमें देखेंगे कि हमारा दो का घातांक क्या होगा, ठीक है। तो आइए हम करते हैं एक सौ चौवालीस का अभाज्य गुणनखंड। तो देखिए एक सौ चौवालीस का अभाज्य गुणन किस तरीके से होगा, दो से करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, फिर हमारा ये दो से लग जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दो तिया छः, दो छः, दो तिया छः और दो छक्का बारह, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो एस लगेगा। तो यहाँ पे देखिए दो एकन दो और यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह, और फिर लगेगा दो से दो नौ में अट्ठारह, और यहाँ पे तीन तिया नौ, तीन एकन तीन, ठीक है। तो क्या आ गया हमारा अभाज्य गुणनखंड, एक दो तीन चार, चार बार दो आया, दो गुने दो गुने दो गुने दो गुने दो, और तीन हमें दो बार आया है, तीन गुने तीन। तो हमें क्वेश्चन में कह रहा है कि आपको दो का घातांक बताना है। घातांक मतलब क्या होता है, पावर होता है, ठीक है। तो देखिए एक दो तीन चार, तो दो का पावर कितना हो जाएगा आपका, चार हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा घातांक क्या हो गया यहाँ पे, हमारा घातांक हो गया, हमारा घातांक कितना हो गया, घातांक हमारा यहाँ पे फोर हो गया, ठीक है। यहाँ पे हमें क्वेश्चन में कह रहा है कि दो का घातांक इस अभाज्य गुणनखंड में कितना आएगा, ठीक है। तो हमारा क्या हो गया यहाँ पे, आपका राइट आंसर फोर हो गया, सेवन का राइट आंसर आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा परिमेय संख्या, यहाँ पे क्या कह रहा है, उसमें क्वेश्चन में कह रहा था कि अपरिमेय संख्या, यहाँ पे आपको परिमेय संख्या कह रहा है, मतलब कि आपको स्क्वायर रूट यहाँ पे ढूंढने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कौन इसमें से परिमेय संख्या है। देखिए अगर हम एक का स्क्वायर एक हो जाएगा और बारह का स्क्वायर क्या होता है हमारा एक सौ चौवालीस आता है। देखिए यहाँ पे अगर रूट अंडर एक बटा एक सौ चौवालीस है तो हमारा बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौवालीस, और हमारा एक का स्क्वायर कितना होता है हमारा एक होता है। तो अगर हम रूट में एक का स्क्वायर करें और हम बारह का स्क्वायर करें तो ये स्क्वायर से हमारा क्या होगा, रूट कैंसिल हो जाएगा और हमें बच जाएगा एक बटा बारह, जो कि हमारा एक परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या का रूल क्या है, जो p बाई क्यू के रूप में रहे और क्यू बराबर नहीं हो जीरो। यहाँ पर क्यू बराबर नहीं है जीरो, ये p बाई क्यू के रूप में है, इसीलिए हमारा यहाँ पे आपका एट का राइट आंसर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम अपने चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा अभाज्य संख्या है, फिर वही आ गया जो कि एक एक में आए और वो स्वयं अपने आप में। तो देखिए यहाँ पर एक ऐसा संख्या सिर्फ सी है, इकतालीस सी है, ठीक है। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे कह रहा है निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार अशांत है। यहाँ पे क्या कह रहा है, अशांत। तो आपको पता है कि जब भी आपको बट्टे में ऑप्शन, बट्टे के जैसे ऑप्शन में दिया रहे तो हम क्या करते हैं, हर का अभाज्य गुणनखंड करते हैं और अभाज्य गुणनखंड करने के बाद क्या शर्त है कि वो शांत और अशांत होगा। तो देखिए शांत और अशांत होने का शर्त है कि जो चाहे तो बट्टे में दो का पावर दो रहे चाहे पाँच रहे, क्या रहे, चाहे दो गुने पाँच रहे या फिर अकेला दो रहे या फिर अकेला पाँच रहे, ठीक है। देखिए चाहे बट्टे में क्या रहे, दो अकेला रहे या फिर पाँच अकेला रहे या दो गुने पाँच साथ में रहे, ठीक है, तब हमारा वो अशांत होगा या तब वो हमारा शांत होगा। लेकिन अगर ये ना रहे तो वो हमारा अशांत हो जाएगा। अगर मान लीजिए टू का, टू के साथ में अगर थ्री आ गया, किसमें, जब हम हर का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तब, ठीक है। टू के साइड में अगर थ्री आ गया तो भी हमारा नहीं होगा। अगर फाइव के साथ में यहाँ पे मान लीजिए फोर आ गया तो भी नहीं होगा। फाइव के सामने मतलब फोर का तो अभाज्य गुणनखंड हो जाएगा। मान लीजिए फाइव के साथ में हमारा क्या आ गया, सिक्स आ गया, तो ये भी नहीं होगा, नहीं होगा। अगर मान लीजिए कि हमें फाइव गुने टू भी दे रहे हैं और फिर यहाँ पे एक थ्री आ गया तो ये भी हमारा आसान हो जाएगा। तो चलिए हम करके देखते हैं। यहाँ पे देखिए तेईस का तेईस बट्टा पचास है, देख लेते हैं पचास का अभाज्य गुणन कर करके, तो यहाँ पे आ जाएगा पच्चीस और यहाँ पे पाँच और यहाँ पे पाँच। तो देखिए दो गुने पाँच का पावर स्क्वायर आ गया, तो ये हमारा शांत होगा। यहाँ पे लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है कि इनमें से कौन अशांत है, ठीक है। अब हमें ये तो हमारा शांत हो गया। अब हम ऑप्शन बी को चेक कर लेते हैं, दो सौ तैंतालीस का अभाज्य गुणन कर लेते हैं, ठीक है, दो सौ तैंतालीस का, तो ये हमारा तीन से जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस, तीन एक तीन, पहले ही तीन आ गया तो ये हमारा क्यों तीन आ गया तो ये हमारा अशांत हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि शांत होने के लिए चाहे अकेला दो रहना चाहिए, चाहे अकेला पाँच रहना चाहिए, चाहे दो और पाँच साथ में रहना चाहिए, पावर कुछ भी रह सकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा हमारा, इसमें क्वेश्चन में कह रहा था कि आपका कौन सा अशांत होगा, ठीक है। तो टेन का राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए हमारे पास कुल 108 क्वेश्चन तो है, लेकिन हम आपको धीरे धीरे बताते जाएंगे और भी वीडियो में बना के, क्योंकि एक वीडियो में आपको सॉल्व करके बताना बिल्कुल आसान बात नहीं है और आप देखते देखते बोरिंग भी हो जाएंगे, ठीक है। इसीलिए हम आपको अब इससे आगे का क्वेश्चन हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। तब तक के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको क्वेश्चन सब अच्छे से समझ में आ गया तो आप हमें कमेंट कीजिए कि हमें क्वेश्चन से समझ में आ रहा है। हमें आप कमेंट कर कर देते हैं तो हमें पता चलता है कि हम जो आपके लिए मेहनत करें वो आपके लिए कामयाब है कि नहीं है, ठीक है। इसीलिए आप लोग हमें कमेंट कर दीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching this video.